Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. मैं हूं सुखमन और आज के करंट अफेयर सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज़ जो कि birds के बारे में है। तो क्या आपको कुछ याद है कि आज से 10-15 साल पहले की बात करें तो birds को हम बहुत इजीली स्पॉट कर लेते थे, जैसे कि house sparrow, crows, parrots even were the common thing to watch when you were going outside. आज के अगर हम टाइम की बात करें तो हमें हार्डली कोई स्पैरो या फिर कॉमन मायना जैसी कोई birds जो हैं वो देखने को मिलती हैं। लेकिन उसके अलावा अगर हमें birds देखनी है तो हमें स्पेशली बर्ड सेंचुरीज़ में जाना पड़ता है या फिर Birdwatching करनी पड़ती है। तो देखिए, ये जो जैसे ही birds की पॉपुलेशन डिक्रीज़ हो रही है तो ऑर्गेनाइजेशंस, गवर्नमेंट कुछ ना कुछ इनिशिएटिव्स लेते रहते हैं ताकि जो हमारी आने वाली जनरेशन है और हम भी जो आज की जनरेशन है उन्हें भी इस चीज़ का थोड़ा सा पता हो और इस चीज़ की जो वैल्यू है उसको हम कंसीडर कर सकें। तो ऐसा ही एक इनिशिएटिव हाल ही में हुआ है Bird Count India के नाम से, जो कि इनफॉर्मल इनिशिएटिव है और इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशंस ने Birdwatching की है। Now what is bird watching actually? Bird watching is, अगर हम इनफॉर्मल तरीके से बात करें कि you have to watch the bird for 15 minutes regularly, you have to see its pattern कि वो कहाँ पे फ्लाई uh, करता है, कौन से एरिया में है, कौन सी स्पीशीज़ है, वो आप जानिए। वो सारी uh, जितनी भी स्पीशीज़ आप उस एरिया में काउंट कर सकते हैं उनको काउंट कीजिए, सुनिए उनका जो बर्ड वॉचर्स होते हैं प्रोफेशनली उनकी आवाज़ें सुन पाते हैं और उससे वो ये जायज़ा लगाते हैं कि क्या इस इसका क्या लाइफस्टाइल है बर्ड का। तो ये पूरी लिस्ट वो फिर अपलोड कर देते हैं ई बर्ड ऑर्गेनाइजेशन में। So that was the Bird Count India program. तो इससे क्या है कि थोड़ी जागरूकता बढ़ाने की कोशिश की है जनरेशन्स, जैसे कि अब हम हाउस स्पैरो, क्रोज, जो कि नॉर्थ इंडिया की अगर बात करें तो आपको हिमालयाज़ में या फिर नॉर्थ ईस्ट में ही अब ये birds देखने को मिलेंगे, जो कि ओपनली मार्केट में पॉपुलेशन के साथ, ह्यूमन पॉपुलेशन के साथ आपको बड़े आराम से देखने को मिलते थे। पैरट्स, इंडिया का जो बर्ड है, नेशनल बर्ड है पीकॉक, अब ये सारी चीज़ें स्पॉट करना बिल्कुल ही नामुमकिन सा हो गया है। आप बता सकते हैं कि इसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न क्या है? Mobile phones and the radiations which uh, are uh, emitted by its signals, which are very harmful for these birds. That is why their population is decreasing. तो अभी अगर हम फैक्ट्स की बात करें तो Bird Count India जो कि इनफॉर्मल पार्टनरशिप थी ऑर्गेनाइजेशंस और ग्रुप्स की, तो उन्होंने क्या डाटा फाइंड आउट किया है जो कि आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पॉर्टेंट हो सकता है।
तो देखिए ये जो एक पार्टनरशिप है, ये जो ऑर्गेनाइजेशन है, ये इनकरेज करती है बर्ड वॉचर्स को कि वो अपलोड करें पिक्चर्स को और डाटा को on this site that is eBird organization which is a global platform for the bird observations. तो इन इनकी फाइंडिंग्स के हिसाब से जो ये इवेंट है वो लद्दाख, जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, नॉर्थ वेस्ट बंगाल और, और अरुणाचल प्रदेश में ही आ, किया गया। रीज़न बीइंग इसके अलावा जितनी भी स्टेट्स हैं वहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी ज़्यादा है, इसलिए birds को वहाँ पे स्पॉट कर पाना बहुत ही कम है। ठीक है, तो अगर हम की फाइंडिंग्स की बात करें तो Uttarakhand has reported the highest number of bird species that is 293 and maximum number of checklist means the list of birds which was seen and heard by the bird watchers that was from the Jammu and Kashmir which is a UT now. It was 192. तो ये तो था डाटा के बारे में। इसके अलावा अगर हम देखें तो और कौन-कौन से इनिशिएटिव्स हैं। देखिए सरकार अब बर्ड सेंचुरीज अनाउंस करती है जहाँ पे उनको वैरायटी ऑफ स्पीशीज़ देखने को मिलती है। तो आप जल्दी से देखिए कि कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट सेंचुरीज़ है जहाँ पे birds को देखने को मिल आ, मिल सकता है, जैसे कि वेटलैंड्स पे birds पाए जाते हैं। और आ, सर जो है कि आ, हमारे इंडिया में जैसे कि ट्वेंटियथ मार्च को हाउस स्पैरो डे मनाया जाता है, तो ऐसे ऐसे इनिशिएटिव्स पे हमें भी इनकरेज करना चाहिए और पार्टिसिपेट करना चाहिए ताकि हमारी आने वाली जनरेशन्स को ये बर्ड सिर्फ पिक्चर्स में ही ना देखने को मिले, वो भी इनको हमारी तरह स्पॉट कर सके। That was all for today. Thank you for watching Sleepy Classes. Thank you for being with us.